Hello everyone, we are back with our new video. तो आज की इस वीडियो में अपन देखने वाले हैं कि अपना Xiaomi का कोसा भी फ़ोन जो कि ब्रिक हो गया उसको unbrick कैसा कर सकते हैं। तो ब्रिक बोले तो फ़ोन के साथ ये वो काम कर देते, फ़ोन जो है बैगन में मिल जाता, फ़ोन खुलता ही नहीं, ओपन नहीं होता समझो, तो ब्रिक बोलते हैं अपन। स्क्रीन पे देख सकते हैं आप मेरा जो पोको का डिवाइस है जो कि ब्रिक हो गया, जैसा खाली पोको बता रहा बंद हो रहा फिर खुल रहा नहीं, लेकिन तो वही अपन इस वीडियो में देखेंगे ब्रिक फोन को unbrick कैसा कर सकते हैं। फोन हैंग वैंग हो रहा बोले तो वो भी फिक्स हो जाता इसमें। तो ये प्रोसेस में अपने को पीसी की जरूरत पड़ती, पीसी होना बहुत जरूरी है, और थोड़े बहुत फाइल्स की अपने को जरूरत पड़ती, वो क्या है क्या नहीं वो मैं बताता हूँ। और पूरे फाइल्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, वहाँ से डाउनलोड कर लेना जाके। अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे अपन चले जाएंगे तो देख सकते हैं अपन आ गए अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे। पीसी पे आने के बाद यहाँ पे आपको अपना ब्राउजर खोल लेना पड़ता, अपने फोन का जो है फास्टबूट रोम आपको डाउनलोड करना पड़ता, जो कि dot T G Z format में होता, वो आपको डाउनलोड करना पड़ता। मैक्सिमम छह जी बी तक ही रहता। तो इधर अपन सर्च करेंगे Xiaomi firmware updater, अपन सर्च कर लेंगे। सर्च कर लेने के बाद यहाँ पे पहली वेबसाइट जो Xiaomi की ऑफिशियल वेबसाइट है इसको अपन खोल लेंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं स्क्रॉल टू डाउनलोड्स, इस पे अपन टैप करेंगे तो अपन डाउनलोड वाले सेक्शन पे आ जाते हैं। यहाँ पे डिवाइसेस का ऑप्शन देख सकते हैं, इस पे अपन टैप करेंगे। आपके फोन का नाम इधर सर्च कर देना है। तो मेरे पास पोको एक्स थ्री है तो मैं पोको एक्स थ्री सर्च कर लेता हूँ। देख सकते हैं मेरा डिवाइस आ गया। यहाँ पे सारे Xiaomi device available रहते हैं। तो इधर डाउनलोड का ऑप्शन है, इस पे अपन टैप करेंगे। थोड़ा सा अपन नीचे आएंगे तो देख सकते हैं इधर इतने सारे अपडेट्स है अपने फ़ोन के, पोको एक्स थ्री के, Russia, Turkey, E E A, India, Indonesia, सारे अपडेट्स है इधर। तो आपको जो भी होना आप कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है इधर, यहाँ पे टाइप देख सकते हैं रिकवरी है, तो रिकवरी आपको डाउनलोड नहीं करना है, फास्ट बूट यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पे देख सकते हैं फास्ट बूट है तो आपको फास्ट बूट यहाँ पे डाउनलोड करना है, रिकवरी नहीं करना है। रिकवरी कर दिए तो एरर आता, तो देख लेना, फास्ट बूट डाउनलोड करो, रिकवरी नको करो डाउनलोड। तो मेरे फ़ोन का मैं इधर फास्ट बूट डाउनलोड कर लेता हूँ, तो मैं इधर सर्च कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं इधर Poco X three N F C global stable है और यहाँ पे फास्ट बूट रोम है, फोर पॉइंट नाइन जी बी का है, तो इसको अपन डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड पे टैप करने के बाद इस तरीके से पेज आता, थोड़ा सा आपको नीचे आना पड़ता। तो ये पहली फाइल आपको डाउनलोड नहीं करना है, ये रिकवरी फाइल है, देख सकते हैं इधर रिकवरी है, तो ये रिकवरी फाइल है, इसको डाउनलोड नहीं करना। थोड़ा सा नीचे आना, नीचे आने के बाद यहाँ पे फास्ट बूट देख सकते हैं फोर पॉइंट नाइन जी बी का है, इसको आपको डाउनलोड करना पड़ता। फुल रोम पे अपन टैप कर देंगे, देख सकते हैं डाउनलोडिंग अपनी स्टार्ट हो गई। तो इसको आपको डाउनलोड होने देना है। तो इधर देख सकते हैं फाइल अपनी डाउनलोड हो गई। इसको आपको अपने सी ड्राइव में रखना है, दूसरे ड्राइव में नको रखो, दूसरे ड्राइव में रखे तो फेल्ड आता, तो मेक श्योर करो कि इसको सी ड्राइव में रखो। तो ये फाइल को अपन एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। एक्सट्रैक्टिंग में थोड़ा इधर टाइम लगता तो आपको वेट करना पड़ता। तो इधर देख सकते हैं एक्सट्रैक्टिंग अपनी कंप्लीट हो गई। एक्सट्रैक्ट होने के बाद ये फोल्डर अपना क्रिएट हो जाता। एडीबी सेटअप करके एक ड्राइवर है, इसको आपको इंस्टॉल करना पड़ता। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, वहाँ से डाउनलोड करना। इस पर डबल टैप कर देना और यहाँ पे परमिशन को येस कर देना। यहाँ पे ड्राइवर्स आपको इंस्टॉल करना पड़ता, तो उसके लिए वाई टाइप करना है, इधर इंटर मारना है।
फिर वाई टाइप करना है, फिर एंटर मारना है और लास्ट बार इधर वाई टाइप करना है, फिर एंटर मार देना है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं इधर ड्राइवर इंस्टॉलेशन का यहाँ पे अपने को इंटरफेस आता। नेक्स्ट नेक्स्ट पे अपन क्लिक करके जो ड्राइवर्स अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर लेंगे। और यहाँ पे आपको और एक फाइल जो है डाउनलोड करना पड़ता। तो इधर सर्च पे अपन टाइप करेंगे एम आई फ्लैश टूल बोल के सर्च कर लेंगे अपन। तो इधर देख सकते हैं पहले यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पे अपन टाइप करके खोल लेंगे। तो यहाँ पे एम आई फ्लैश टूल यहाँ पे आपको डाउनलोड करना पड़ता। तो ये पहला वाला डाउनलोड कर लेंगे अपन, लेटेस्ट वर्जन है। थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे तीन डाउनलोड लिंक्स है, कोई से भी लिंक पे टाइप करके डाउनलोड कर सकते हैं। पहले वाले पे कर लेंगे अपन, नाइन्टी थ्री एम बी की फाइल है, डाउनलोड कर लेंगे। देख सकते हैं डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई। तो इसके बाद आपको एम आई फ्लैश जो है इसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ता, एक्सट्रैक्ट कर लेंगे अपन। एक्सट्रैक्ट हो गया, एम आई फ्लैश फोल्डर पे अपन चले आएंगे। पूरा नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं Xiaomi flash application है, इस पे अपन डबल टैप करेंगे, परमिशन को अलाउ कर देंगे। तो देख सकते हैं इधर अपना Xiaomi flash application open हो गया। उसके बाद अपन अपने फोन पे आएंगे तो यहाँ पे अपन अपने फोन को फास्ट बूट मोड पे लेके जाएंगे। फास्ट बूट में आने के बाद आपको वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन एक साथ प्रेस करके रखना पड़ता। तो इधर देख सकते हैं फास्ट बूट पे अपन आ गए। उसके बाद अपन अपने फोन को कनेक्ट कर लेंगे पीसी से। तो इधर अपना फोन पीसी से कनेक्टेड है। Xiaomi flash tool पे आएंगे अपन, तो यहाँ पे ड्राइवर का इधर ऑप्शन देख सकते हैं, इस पर अपन टैप करेंगे, इंस्टॉल पे अपन टैप कर देंगे। तो ये एरर आपको देखने को मिलता, तो उसको कैसा फिक्स करना वो भी मैं बता दूं। तो अपन बैक करेंगे, इसको इसको भी क्लोज कर देंगे अपन। अपन वापस एम आई फ्लैश पे अपन चलेंगे फोल्डर पे। तो इधर आपको एक फोल्डर क्रिएट करना पड़ता, क्रिएट करके आपको उसका नाम जो है लॉग दे देना है, एल ओ जी, एंटर मार देंगे। तो ये फोल्डर क्रिएट हो गया। फिर से अपन जो है Xiaomi flash open कर लेंगे, परमिशन को अलाउ करेंगे। तो ये देख सकते हैं इधर खुल गया। तो इधर आपको रिफ्रेश वाले बटन पे टैप करना पड़ता। तो इधर देख सकते हैं कोड लिखे हुआ आया, मतलब अपना फोन जो है सक्सेसफुली कनेक्टेड है पीसी से। उसके बाद आपको मिनिमाइज करना पड़ता है ये सब। अपने फास्ट बूट रोम का जो फोल्डर है जो अपन एक्सट्रैक्ट करें इसको अपन खोलेंगे। तो खोलने के बाद इधर देख सकते हैं इतने सारे फाइल्स अपने को दिखते। तो इधर आके आपको यहाँ पे देख सकते हैं इधर इस पे टैप कर देना है, जितना भी इधर टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लिया अपन, इसको मिनिमाइज करेंगे, एम आई फ्लैश पे अपन आएंगे, यहाँ पे आगे अपन इसको पेस्ट कर देंगे। देख सकते हैं इधर पेस्ट कर दिया हमें। तो इधर यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं clean all, clean all and lock, clean all and lock पे अपन फ्लैश कर दिए बोले तो अपना बूट लोडर लॉक हो जाता। तो क्लीन ऑल पे अगर फ्लैश कर दिए बोले तो बूट लोडर अनलॉक ही रहता। तो इधर देख लेना आप कौन सा आप सेलेक्ट करना चाह रहे। क्लीन ऑल पे टिक करके मैं फ्लैश कर देता हूँ। तो इधर फ्लैशिंग अपनी स्टार्ट हो गई, देख सकते हैं। फ्लैशिंग में आपको थोड़ा सा टाइम लगता, वेट कर लेना, तकरीबन दस पंद्रह मिनट भी लग सकते हैं। तो वेट कर लो, पेशेंस रखो। उसके बाद फोन लाइट लेके खुल जाता। तो इधर देख सकते हैं अपने को एरर शो कर रहा, ऐसा कुछ भी एरर आ रहा बोले तो क्लीन ऑल एंड लॉक पे एक बार ट्राई कर लो, उस पर लाइट लेके खुल जाता। तो इधर देख सकते हैं फ्लैश अपना कंप्लीट हो गया। यहाँ पे एरर बता रहा, लेकिन अपना फोन जो है बूट हो गया। तो पहला बूट थोड़ा टाइम ले सकता खुलने में, तो वेट करो। तो देख सकते हैं बूट हो गया अपना फोन। अपन अपने फोन को पीसी से डिस्कनेक्ट कर लेंगे, पीसी का काम हो गया अपना। अपना फोन इधर खुल गया देख सकते हैं। तो अब नॉर्मल यूज कर ले सकते हैं फोन को, सेटअप कर लेना। इधर वीडियो हेल्पफुल लगी तो लाइक कर दो, चैनल पे अगर नया है तो सब्सक्राइब कर दो। ऐसी वीडियोस अपने चैनल पे आते रहते। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, अपन मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।